दुर्ग भिलाई में प्रतिभाओं की कमी नहीं है चाहे शेत्र कोई भी हो यहां के कलाकारों ने अपने योगिता दिखा कर जीत का पर्चम लह रहा है जिहां स्लाम क्लास से शिल्पी शर्मा जोकी शास्वत म्यूजिक क्लास में डॉक्टर सोनले चक्रवत्ती संगीत की विधा सिखी है इन्होंने मुबई में आयजीत संगीत मैं कॉम्परिशन में उर्मिला एवार्ड जीता है शिल्पी के जीत कर लोटने के बाद मैत्री माथूर जो की नेकी की पार्चाला चलाती है उनके यहां शिल्पी का स्वागत क्या गया शिल्पी नेकी की पार्शाला में संगीर भी सिखाती है इस मोके पर मधुर्गीत शिल्पी ने प्रस्थुत किये वहीं यहां शामिल लोगों ने अपनी प्रतिक्रिया दी सर यह बहुत बड़ी उपलब्दी है मैंने सोचा नहीं था कि मैं यह कॉम्पेशन जीतूंगी लेकिन मैं का भरोसा और सपोर्ट रहाद मैं जीत गई है मैं क्लास 9 से मैं के पास सुनाली डॉक्टर शुनाली चकरवरती मैं के पास सीख रही हूं शाष्वत म्यूजी क्लास अर अतलब मैंने भिलाई में ही और दुरक में जीते जराए कॉम्पेशन हुए है मैं के सब जगा पाटिसिपेट कि ये बहुत जगे जीते और मैंने इस कॉम्पेशन में जरीए पाटिसिपेट किया था उन्हीं ऑप्रिशेट किया कि आप आस सकते हो बट मुझे अभी नीनी थी कि मैं जीतूंगी बहुत-बहुत धनिवाद मैं सेर मैं मुझे 9-10 साल लगब हो गया सेर यही कि उन्हें अगर वो सीखना मतलब म्यूजिक के छेट में करियर बनाना चाहते तो उनको लगे रहना चाहिए उसमें वो स्ट्रगल है इसमें लेकिन आपको कंटीनू रखना है से अभी छोड़ना नहीं है बीट में प्राक्टिस टेली करनी चाहिए और आपको जितने ज़्यादा कॉंप्टिशन हो उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए यह आयोजन है कि यहां शिल्पी शर्मा यह 21 वर्षिये है शिल्पी शर्मा ने मुंबई का एक प्रतिस्ठित संगीत शेत्र का एवार्ड उर्मीला एवार्ड जो संगीत के एक प्रत्योगीता है वो जीत लिया है इसमें खास बात ये है कि शिल्पी भी एक स्लम क्लास से आई है जो कच्ची धूप नाम की भिलाई में मैं चलाती हूँ और यहां माथूर मैडम, मैतरई माथूर मैडम नेकी की पाठशाला नाम से दुर्ग के बच्चों के लिए चलाती है शिल्पी अब यहां की टीचर है, music teacher और साथ में वो संगीत विशारत की परिक्षा भी दे रही है इस समय final year में है तो यह हम दोनों classes के लिए और खासकरीन बच्चों की teacher के लिए यह बहुत ही खास दिन है इसलिए आज शिल्पी का यह स्वागत और सतकार हो रहा है यह मेडम के आशिरवाद के तौर पे आज बहुत ही खुशी का दिन है हमारी शिल्पी ने बहुत बड़ा music के शेतर का आवाड जीता है जो कि बुंबई के जो institution है उन लोगों की jury ने पूरे इंडिया से जो nominations आये थे उनको assess करके शिल्पी को विनर घोशित किया है आप YouTube में भी देख सकते हैं और Instagram में भी, Twitter में भी She is being honored by everyone तो हम लोगों ने सोचा हम लोग भी इसको खुद साहत से मनाते हैं इसलिए आज हम लोग ने ये सब आयोजन किया है और सच बात है कि आप यदि शिल्पी का गाना सुनेंगे तो ऐसे singers को बहुत बड़ा platform मिलना बहुत लाज़मी है तो आज हम सब बच्चों की तरफ से शिल्पी को खूब खूब बदाई है और आज हुआ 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 है